जय हिंद बच्चों, welcome to Doon Indian Defence Academy Dehradun. आज हम आप लोगों के लिए लाए हैं अगेन 25 क्वेश्चन का एक मॉक टेस्ट, जिसमें हम अगेन बेहतरीन 25 क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। यदि आप इस मॉक टेस्ट की पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं आज का पहला question. Bar is the unit. आसान क्वेश्चन है, अगर आप थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे तो सॉल्व हो जाएगा। Bar is a unit which one of the following, कौन सी फिजिकल क्वांटिटी की यूनिट बार है? तो अगेन अगर हम थोड़ी बहुत आपसे चर्चा करें, प्रेशर का जो फॉर्मूला होता है वो होता है फोर्स अपॉन एरिया, और फोर्स अपॉन एरिया का मतलब है इसकी यूनिट होगी न्यूटन अपॉन मीटर स्क्वायर। यही प्रेशर की यूनिट है। ये किसके बराबर हो सकता है? पास्कल के बराबर हो सकता है। और बार भी एक प्रेशर की यूनिट है, ध्यान रखेंगे। और एक बार में 10 की पावर 5 पास्कल होते हैं, ध्यान रखेंगे आप लोग। दूसरी और चीज बता दें, टॉर भी प्रेशर की यूनिट होती है। टॉर का मतलब हुआ one torr equal to, one torr equal to होता है 133 न्यूटन अपॉन में मीटर स्क्वायर, ध्यान रखेंगे। तो इतनी सारी यूनिट आ किसकी हो जाएंगी? प्रेशर की हो जाएंगी। एक टॉर 133 न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, एक बार में 10 की पावर 5 पास्कल, यानी कि जो बार होगी वो किसकी यूनिट होगी? प्रेशर की यूनिट होगी, ध्यान रखेंगे। फोर्स की यूनिट आप जानते हैं न्यूटन होगी, एनर्जी के आप जानते हैं क्या होगी? जूल होगी, और फ्रीक्वेंसी के आप जानते हैं क्या होगी? सेकंड इनवर्स होगी। और ध्यान रखेंगे एक साइंटिस्ट के नाम से होगी जिसे बोला जाएगा हर्ट्ज बोला जाएगा। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है, असर्शन और रीजन का क्वेश्चन है। In a pressure cooker food is cooked above boiling point, और इसका जो रीजन दे रखा हुआ है boiling point of water increases as the pressure increases. अब सुने ध्यान से, किसी प्रेशर कुकर में जो खाना पकता है, सुने ध्यान, नॉर्मल टेम्परेचर पे क्या होता है कि जब आपको इसको हीट दोगे, आप जब इसका हीट दोगे तो उसका क्या होगा? टेम्परेचर बढ़ेगा। अगर आपने प्रेशर कुकर नहीं लगा रखा तो यहाँ पे जिस समय यहाँ का वेपर प्रेशर एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर हो जाएगा, यहाँ से पानी क्या होने लग जाएगा? वेपोराइज होने लग जाएगा। हम क्या करते हैं, प्रेशर कुकर से एक एक्स्ट्रा प्रेशर इस पे क्या करते हैं, क्रिएट करते हैं, जिसकी वजह से जो वाटर पहले सपोज 100 डिग्री सेल्सियस पे बॉयल हो रहा था, अब वो थोड़ा सा ज्यादा टेम्परेचर लेगा। क्यों? क्योंकि आपने एक्स्ट्रा प्रेशर बढ़ा दिया है। तो पहला स्टेटमेंट सही है कि जो प्रेशर कुकर है वो अब अब बॉइलिंग पॉइंट पे वहां क्या होता है। दूसरा, boiling point of water increases as the pressure, बिल्कुल सही बात कि जैसे आपने देखो यहाँ पे आपने प्रेशर बढ़ाया जिसकी वजह से वाटर का बॉइलिंग पॉइंट क्या हो गया, बढ़ गया होगा। जो वाटर पहले 100 डिग्री सेल्सियस पे बॉइल होगा अब वो 100 पे नहीं होगा, थोड़ा सा ज्यादा होगा, 110 होगा या 120 डिग्री सेल्सियस पे होगा। तो यहाँ पे दोनों असर्शन और रीजन सही हैं, एक दूसरे को सही से एक्सप्लेन करते हैं, इसलिए आपका पहला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। Both A and R true and R is the correct explanation of A.
Next, the phenomena of mirage. Mirage क्या है सर? सुनिए ध्यान से, गर्मियों के टाइम में या आपने डेजर्ट एरिया में देखा होगा कि जब आप दूर से जा रहे होते हैं तो आपको लगता है आगे पानी पानी है, है ना। तो पानी पानी का मतलब वहाँ एक्चुअल में पानी नहीं है, वो एक मिराज फॉर्मेशन, उसे बोला जाता है मिराज फॉर्मेशन। एक्चुअल में मिराज फॉर्मेशन के पीछे जो कॉन्सेप्ट है वो है टीआईआर का, तीर का कॉन्सेप्ट है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, यानी कि पूर्ण आंतरिक परावर्तन। होता क्या सर पूर्ण आंतरिक परावर्तन? जब भी कोई लाइट रे, जरा सुने ध्यान से, जब भी कोई लाइट रे डेंसर मीडियम से रेयर मीडियम में जाएगी, पहली बात, जब भी कोई लाइट रे डेंसर मीडियम से रेयर मीडियम में जाएगी और angle of incidence greater than होना चाहिए क्रिटिकल एंगल से, ये अगर ये दो कंडीशन कहीं पे सेटिस्फाइड है, light ray must be travel from denser to rare and angle of incidence is greater than critical angle, तो उस केस में लाइट रे अपने उसी मीडियम में लौट के आ जाती है। इसी पूरे फिनोमेना को बोला जाता है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। तो यहाँ पे जो मिराज है वो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन की वजह से होता है। ऐसे आपके बहुत सारे, जैसे डायमंड का जो शाइनिंग है उसमें भी टीआईआर है, ऑप्टिकल फाइबर है उसमें भी टीआईआर है, लूमिंग है उसमें भी क्या है टीआईआर है, रेनबो फॉर्मेशन उसमें भी क्या है टीआईआर है। तो ऐसे कई सारे फिनोमेना हैं जिसमें क्या होता है टीआईआर का कॉन्सेप्ट लगता है। ठीक, पहला लिखा है पोलराइजेशन ऑफ लाइट, है ना। पोलराइजेशन मतलब ध्रुवीकरण ऑफ लाइट, यानी कि जब लाइट की इंटेंसिटी को कम हो जाती है ना, जैसे सपोज करो 100 इंटेंसिटी पहले आ रही थी, आफ्टर पोलराइजेशन अब 100 नहीं आएगी, कितनी आएगी सर? 50 आएगी, 40 आएगी, 60 आएगी। एग्जाम्पल के लिए कह रहे हैं, जैसे समर डे में आप क्या करते हैं, बढ़िया सा अपना गॉगल्स लेते हैं, जिसमें आपको जैसे पहले बिना गॉगल्स के आपकी आंखों में क्या होती है, सनलाइट बहुत चुभती है, जैसे आप गॉगल्स पहनते हो तो आपको सनलाइट की इंटेंसिटी कम हो जाती है, यानी कि वहां पे लाइट का क्या हुआ, पोलराइजेशन हुआ है, ध्यान रखें। दूसरा डिस्पर्जन ऑफ लाइट, यदि कोई लाइट, व्हाइट लाइट को अगर आप प्रिज्म से पास कराते हैं तो व्हाइट लाइट अपने सेवन कंपोनेंट में क्या हो जाती है, स्प्लिट हो जाती है। इसी फिनोमेना को बोला गया dispersion of light. Diffraction of light का मतलब हुआ, डिफ्रैक्शन ऑफ लाइट का मतलब bending of light at sharp corner, है ना। जब लाइट क्या होती है, शार्प कॉर्नर से बेंड हो जाती है, इस, इस फिनोमेना से पता लगता है कि लाइट कैसी एक वेव नेचर को शो करती है। Clear. Next question, if a small raindrop fall through air. अब सुनिए ध्यान से, जब भी कोई रेनड्रॉप किसी एयर में फॉल करेगी तो एयर क्या है सर, एक फ्लूइड है, लिक्विड भी फ्लूइड है, एयर भी क्या है, फ्लूइड है। फ्लूइड के एक टेंड-, एक नेचर है फ्लूइड का कि जब भी कोई object, just like spherical object, अगर फ्लूइड में आएगा तो उस पर क्या लगता है, फ्लूइड अपनी तरफ से क्या लगाता है, एक विस्कस फोर्स लगाता है। अब रेन ड्रॉप ऊपर से नीचे की तरफ आते हैं तो ड्यू टू ग्रेविटी नीचे की तरफ क्या होगा, वेलोसिटी बढ़ेगी। उस हिसाब से तो सर जब रेन ड्रॉप ऊपर से नीचे आएगी तेजी से तो बहुत तेज वेलोसिटी से आनी चाहिए। लेकिन होता क्या है कि जो फ्लूइड है उसका जो विस्कस फोर्स है, ऊपर से जो रेन ड्रॉप का ड्यू टू ग्रेविटी वेट लग रहा है नीचे की तरफ और विस्कस फोर्स नीचे से ऊपर लग रहा है, तो एक समय बाद ये दोनों फोर्स क्या हो जाते हैं, बराबर हो जाते हैं, जिसकी वजह से रेन ड्रॉप पे एफ नेट क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है सर। अब जो रेन ड्रॉप की जो वेलोसिटी है वो हो जाती है कांस्टेंट, वो क्या हो जाती है, कांस्टेंट हो जाती है। क्या हो जाएगी सर, कांस्टेंट, वेलोसिटी कांस्टेंट हो जाएगी।
उस कांस्टेंट वेलोसिटी को बोला जाता है टर्मिनल वेलोसिटी। क्या बोला जाता है? टर्मिनल वेलोसिटी बोला जाता है। यानी कि जब भी कोई रेनड्रॉप ऊपर से नीचे आएगी तो पहले तो तेजी से वेलोसिटी बढ़ेगी, आफ्टर सम टाइम उसकी वेलोसिटी क्या हो जाती है? कांस्टेंट हो जाती है। तो ऐसा अगर आप देखेंगे तो पहला नहीं है, इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग नहीं है। ये देखो, its velocity goes on increasing for some times and then become constant, फिर क्या हो जाती है? कांस्टेंट हो जाती है। क्लियर? उम्मीद है आपको समझ में आ रहा होगा। नेक्स्ट है a perfect black body has the unique characteristics feature. अब समझ सर ब्लैक बॉडी क्या होती है, जरा सुने ध्यान से। ब्लैक बॉडी एक ऐसी बॉडी है, कृष्ण पिंड बोला जाता है इनको, हिंदी में बोलेंगे तो क्या बोला जाता है? कृष्ण पिंड। कृष्ण का मतलब होता है काली। ऐसी ब्लैक बॉडी जो हर प्रकार की हीट के वेवलेंथ ऑफ लाइट या हर प्रकार की हीट को क्या कर सकती है? एब्जॉर्व कर सकती है, एमिट नहीं करेगी। सपोज करो कोई हीट इसके अंदर आई तो यहां से एमिट नहीं करेगी, अंदर ही क्या हो जाएगी? ट्रैप होकर रह जाएगी। क्लियर? दूसरा, ब्लैक बॉडी उन बॉडी को भी बोला जाता है हर टाइप के रेडिएशंस को रेडिएट कर सकते हैं। फिर से सुने, ब्लैक बॉडी उन बॉडी को भी बोला जाता हो और हर टाइप के रेडिएशन को क्या कर सकते हैं? रेडिएट कर सकते हैं। जैसा आपका क्या है, सन है। सन क्या करता है सर? हर प्रकार के रेडिएशन को क्या कर रहा है? रेडिएट कर सकता है, तो इसे भी आप ब्लैक बॉडी बोल सकते हैं। जैसे स्टार्स है, तो ध्यान रखेंगे ब्लैक बॉडी एक तो हुई जो हर टाइप की क्या कर सकते हैं, हीट या रेडिएशन को क्या करे, एब्जॉर्ब करे। दूसरा जो हर टाइप के रेडिएशन को क्या कर सकते हैं, रेडिएट कर सकते हैं, अपने से रेडिएट कर सकते हैं, एमिट नहीं रेडिएट करेगी। तो ध्यान रखेंगे एक जो परफेक्ट ब्लैक बॉडी वो गुड एब्जॉर्बर भी तो होनी चाहिए, साथ में गुड रेडिएटर भी होती है। तो पहले ऑप्शंस को आप थोड़ा सा गहराई से सोचेंगे कि क्या और भी आंसर हो सकता है। ये तो होगा ही कि वो गुड एब्जॉर्बर है, साथ में क्या होना चाहिए, गुड रेडिएटर भी होना चाहिए। तो सी ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। इसलिए जानबूझ के पहला ऑप्शन रखा है, आपको सारे ऑप्शन को गो थ्रू करना, तब जाके आपको आंसर क्लिक करना है। Clear? Next, fat can separate from milk. अब बोला गया कि मिल्क से जो फैट निकाली जाती है कौन से प्रोसेस से सेपरेट की जाती है। जैसे सुने ध्यान से, दो प्रकार के फोर्स होते हैं। एक तो होता है सेंट्रीपिटल फोर्स, एक क्या होता है सर, सेंट्रीपिटल फोर्स। किसी चीज को सर्कुलर मोशन में घुमाने के लिए जो फोर्स की रिक्वायरमेंट है उस फोर्स का नाम है सेंट्रीपिटल फोर्स। एक होता है सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, एक क्या होता है सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, अपकेंद्रीय बल है ना, अपकेंद्रीय बल और अभिकेंद्रीय बल, दो प्रकार के बल होते हैं। तो जो फोर्स बाहर की तरफ लगता है ना, टुवर्ड्स द सेंटर नहीं लगेगा, ये वाला फोर्स क्या लगता है, अवे फ्रॉम सेंटर लगता है। क्या लगता है ये, अवे फ्रॉम सेंटर लगता है। ये क्या है सर, ये क्या है, इफेक्ट है किसका, सर्कुलर मोशन का। ये कॉज है सर्कुलर मोशन का। ये किसका कॉज है, ये सीएम का कॉज है। सीएम बोले तो सर्कुलर मोशन, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे ये किसका कॉज होगा, सर्कुलर मोशन का, और ये क्या होगा, इफेक्ट होगा किसका, सर्कुलर मोशन का। जब सर्कुलर मोशन होगा तो उसके बाद क्या आएगा, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स आएगा। जैसे अब जो फैट क्रीम मिल्क से जो फैट सेपरेट की जाती है, तो आपने देखा होगा गांव में पहले पुराने टाइम में वो ऐसे घुमाते थे उसको। अब जो मार्केट में आ चुका हो क्या आ गया, मशीन आ चुकी है, उसमें क्या हो, या जूसर मिक्सर होता है उसमें भी क्या बाहर की तरफ धक्का लगता है। ऐसे जो आपकी जो फैट सेपरेटर मशीन होती है उसमें भी क्या लगता है, दूध को बाहर की तरफ क्या, बाहर की तरफ क्या लगता है, आउटवर्ड डायरेक्शन में क्या लगती है, एक फोर्स लगती है। जैसे वॉशिंग मशीन है उसमें भी क्या होता है, कपड़ा बाहर की तरफ धक्का मारता है, ऐसे धक्का बाहर बाहर जाता है। तो ये सब सारे जो जिस प्रिंसिपल पे काम करते हैं वो होते हैं कौन से, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। ठीक है, कभी कोई चीज अगर सर्कुलर मोशन में घूमती है तो बाहर की तरफ क्या लगता है, धक्का लगता है, उसको बोलते हैं सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। सेंट्रीफ्यूगल फोर्स को स्यूडो फोर्स भी आप बोल सकते हैं। ये क्या है, एक स्यूडो फोर्स है, श्यान बल है, छद्म बल है। ठीक है, next, hair of shaving brush cling together when the brush is removed from water due to. अब आपने देखा होगा जब आपने घर में छोटे छोटे बच्चे, जब आपने पापा को देखा होगा ब्रश करते हुए, जब वो शेविंग ब्रश करते हैं तो जैसे वो शेविंग ब्रश पानी में जाता तब तो क्या जाता, फैल जाता अंदर, जैसे बाहर निकाला जाता तो सारे आपस में क्या हो जाते हैं, चिपक जाते हैं। तो बोला गया ऐसा किस वजह से होता है, तो ऐसे एक प्रॉपर्टी है जिसका नाम है सरफेस टेंशन। सरफेस टेंशन एक ऐसी प्रॉपर्टी है जो अपने एरिया को क्या करना चाहता है, मिनिमाइज करना चाहता है। जिस भी लिक्विड में ऐसी प्रॉपर्टी है उसका एरिया क्या रहेगा, मिनिमाइज होके रहेगा। जैसे जो आपकी वाटर ड्रॉपलेट है, क्या है, वाटर ड्रॉपलेट है, वर्षा की जो बूंद है या पानी की जो बूंद है वो स्फेरिकल होती है। कुछ और शेप में भी होती है क्या, कभी आपने देखा तो आप कमेंट कर सकते हैं। जनरल कैसे रहती है, स्फेरिकल शेप में रहती है। ऐसा क्यों होता है कि वो स्फेरिकल शेप में, ऑबलेट शेप में क्यों नहीं आती हो कभी कभी? तो इसका कारण है कि जो स्फेरिकल शेप है उसका क्या हो, सरफेस टेंशन की वजह से ऐसा शेप होता है। स्फेरिकल शेप में क्या होता है, मिनिमम एरिया होता है। तो ऐसी प्रॉपर्टी कहलाती है सरफेस टेंशन। जैसे आपने देखा होगा जो कोल्ड वाटर होगा उसका सरफेस टेंशन क्या होगा, ज़्यादा, और वार्म वाटर का सरफेस टेंशन क्या होगा, कम होता है। जैसे आपने देखा होगा बरसाती के दिनों में आपने देखा होगा जहाँ पे सस्पेंडेड वाटर या आपका देखा पानी होगा तो झील के ऊपर मच्छर तैरते रहते हैं। ऐसा किस वजह से, ऊपर एक सरफेस टेंशन पतली सी लेयर बन जाती है जिसपे आपका मच्छर क्या कर सकता है, फ्लोट कर सकता है। और भी कई सारे एग्जाम्पल आपने देखा होगा जो लंबे लंबे बाल होते हैं जब आप उनको भिगोते हैं तो चिपक जाते हैं, क्लिंग हो जाते हैं एक दूसरे के साथ, क्योंकि जब पानी आ जाता तो सरफेस टेंशन में आएगा, जिसकी वजह से क्या हो जाएंगे, वो चिपक जाएंगे। जैसे हॉट सूप है, टोमेटो का अगर हॉट सूप खाएंगे तो टेस्टी होता है, पियेंगे सॉरी, जब आप हॉट सूप पियेंगे तो क्या होता है, वो टेस्टी होता है। किस वजह से, उसका सरफेस टेंशन कम हो जाता तो अधिक से अधिक क्या करेगा, स्प्रेड करेगा। दूसरा इसकी जो इमेजनरी डेफिनेशन है वो होता है फोर्स पर यूनिट लेंथ। क्या होता है, force per unit length. Unit की बात करेंगे तो क्या हो जाएगा, न्यूटन अपॉन मीटर, इसका क्या होगा, यूनिट होगा। क्लियर, ठीक है sir. Next, which one of the following statement is true. आपसे बोला गया इन चारों में से कौन सा सही है, और आपको temperature differ by 25 degree on the Fahrenheit, यानी कि आपको टेम्परेचर स्केल से क्वेश्चन दे रखा। उस इस क्वेश्चन को करने से पहले आपको एक चीज बता दें, आपको रिलेशन पता होना चाहिए कि C upon five equal to F minus thirty two upon nine equal to K minus two seventy three upon five equal to R by four. ये आपको एक दूसरे के कन्वर्जन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है टेम्परेचर स्केल के पॉइंट ऑफ व्यू से, ध्यान रखेंगे। सेल्सियस, फ़ारेनहाइट, केल्विन और र्यूमर स्केल। अब आपको ध्यान रखना है, यहाँ पे आपको डिफरेंस की बात कर रहा है, देखो किसकी बात कर रहा है, डिफर की बात कर रहा है, तो यानी कि हम इसको लिख सकते हैं delta C upon five equal to delta F upon nine equal to delta K upon five equal to delta R upon four, right. ठीक है सर, अब आपको क्या करना है, या तो आप वन बाय वन सारे एक ऑप्शन को क्या करो, चेक करो, या फिर आप देखिए कि कौन सा ऑप्शन आपको करेक्ट चूज करना। तो हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे आप देखा है differ by 25 degree on the Fahrenheit scale, यानी कि आपको डेल्टा एफ कितना दे रखा है 25, है ना, या अपॉन में क्या करेंगे 9 इक्वल टू क्या दे रखा है, must be differ by 45 degree on the Celsius scale. अब सेल्सियस स्केल के बराबर होगा कि नहीं हो सकता, डेल्टा सी अपॉन में 5, ये आपका 45 डिग्री नहीं आने वाला, तो ये वाला ऑप्शन तो आपका नहीं हो सकता। ठीक, जरा सी ऑप्शन चेक करते हैं, देखो क्या लिखा है कि temperature which differ by 18 degree on Fahrenheit scale, यानी कि डेल्टा एफ कितना दे रखा है 18 अपॉन 9 बराबर क्या है 10 डिग्री ऑन सेल्सियस स्केल। तो सेल्सियस स्केल का मतलब हुआ डेल्टा सी अपॉन में क्या आएगा 5, बिल्कुल सही, 9 टू जा 18 और 5 टू जा क्या हो जाएगा 10 आ जाएगा, यानी कि यही ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा सही हो जाएगा। फिर से सुने, डिफरेंस की बात करेगा तो आप ये वाला फॉर्मूला लगाएंगे, है ना, अगर आपको डिफरेंस चेक करना, और यदि आपको कन्वर्जन की बात करेगा तो आपको ये वाला फॉर्मूला इस्तेमाल करना है। Clear. Next, the pressure exert on the ground by a man is greatest. अब प्रेशर की बात हमने पहले क्वेश्चन में भी की थी, अब भी बात कर रहे हैं कि जो प्रेशर का फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, फोर्स अपॉन एरिया। अब जरा सुनिए ध्यान से, यदि कोई मैन है, आपसे बोला जाएगा ये कोई ग्राउंड पे इस समय, ये नॉर्मल कंडीशन है, इसका वेट हर समय कहाँ लगेगा, नीचे। अब ऐसा तो है नहीं अपना वेट चेंज कर सकता, क्योंकि प्रेशर को ग्रेटेस्ट करने के दो ही तरीके हैं, या तो आप फोर्स बढ़ा दीजिए, आप क्या करिए एरिया को कम कर दीजिए। फोर्स बढ़ाओगे तो प्रेशर बढ़ेगा, एरिया कम करोगे तब पर भी आपका क्या होगा, प्रेशर बढ़ जाएगा। लेकिन सडनली अपना वेट तो नहीं बढ़ा सकता, तो तरीका क्या है सर, वो एरिया को कम करे। जब वो दोनों पैरों पे खड़ा था तो सपोज करो प्रेशर लग रहा था पी, आप सपोज करो उसने टेक्निक इस्तेमाल करी, एक पैर पे खड़ा हो गया, तो एक पैर पे खड़ा होने से इस पैर का एरिया क्या हो जाएगा, कम और कम हो गया। अब और, और बादशाह वो क्या करेगा, एक पैर के एक टो पे क्या हो जाएगा, खड़ा हो जाएगा, सिंगल पैर उसी के सिंगल टो पे क्या हो जाएगा, खड़ा, तो एरिया और ज्यादा कम हो जाएगा। वही उसकी मैक्सिमम चांसेस है कि वो जमीन पे क्या करेगा, सबसे ज्यादा प्रेशर को क्या करेगा, एग्जर्ट करेगा। पकड़ते हैं ऑप्शन को, when lies on down the ground, ऐसा सो नहीं सकता उस केस में, तो एरिया क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, तो प्रेशर कम हो जाएगा। When the stand on the toe of one foot, दूसरा when the stand with both foot, ये गलत हो जाए तो आपका बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही। यही इनमें से क्या है, वो कंडीशन है जब वो ग्राउंड पे सबसे ज्यादा प्रेशर को क्या कर सकता है, एग्जर्ट कर सकता है। आप भी कर सकते हैं, है ना। अगर आपको सपोज करो, जैसे आपने देखा वो कुंफू जो चलाते हैं चाइना वाले, एक उंगली को ऐसे घुसाते हैं, देखो तो उसमें क्या करते हो, प्रेशर को क्या कर रहे हैं, कम कर रहे हैं। देखो आगे की नोक से क्या प्रेशर कम करें, एरिया कम करें, जिसकी वजह से प्रेशर क्या होगा ज़्यादा, तो चुभ जाएगा। सुई का आगे का नोक बारीक रखा जाता है, क्यों रखा जाता है, क्योंकि एरिया कम करेंगे तो प्रेशर क्या लगेगा, ज़्यादा लगेगा, ठीक है। यही टेक्निक यहाँ पे इस्तेमाल होगी। Next, a passenger in a moving train tossed a five rupee coin, है ना। आप तो मार्केट में बीस रुपए का सिक्का भी आ चुका है, दस रुपए का सिक्का भी आ चुका है, तो यहाँ टेन और ट्वेंटी भी लिखा जा सकता है, ठीक है। If the coin falls behind him, बोला गया कि यदि सिक्का उसके पीछे गिरा तो आपको बताना ट्रेन का मोशन एक्सेलरेटेड है, डी एक्सेलरेटेड है, है ना। तो आपको क्या करना सर, जरा सुने ध्यान से। अगर आपने सिक्का उछाला, जरा सुने पहले गहरा से, सिक्का जैसे आपने उछाला तो सिक्के का कॉन्टेक्ट आपसे हट गया। यदि आपकी ट्रेन एक्सेलरेटेड मोशन में तो ट्रेन तेजी से आगे जाएगी, सिक्का तो उसी पोजीशन में नीचे आएगा, तो तब तक आप आगे जा चुके होंगे तो सिक्का आपके पीछे गिरेगा। फिर से समझे, आपने सिक्के को ऊपर उछाला, जैसे सिक्का आपसे ऊपर उछला आपका कांटेक्ट सिक्के से हट गया, लेकिन आप कांटेक्ट हैं ट्रेन के साथ में, तो ट्रेन अगर एक्सेलरेटेड मोशन में तो ट्रेन तो आगे जाएगी ना, तो आप भी आगे जाएंगे, लेकिन सिक्का तो अपनी जगह पे आ गया, लेकिन वो आपके पीछे गिरेगा फिर, क्योंकि आप आगे जा चुके हैं। इसका मतलब ट्रेन का मोशन कैसा है, एक्सेलरेटेड मोशन है। तो ये इस केस का आंसर तो क्या होगा, ए होगा। नहीं नहीं सर, कुछ और बताओ, कुछ और बताते हैं। यदि सिक्का आपके आगे गिरा तो सुने ध्यान से, सिक्का आपने छोड़ा, आपका सिक्के से कनेक्शन हट गया। यदि ट्रेन का रिटार्डेशन मोशन है तो अब जैसे आपने सिक्के को छोड़ा तो सिक्के को इनिशियली वो वेलोसिटी मिलेगी जो आपके पास है। अब अगले पल अगर आपकी वेलोसिटी कम हो गई क्योंकि ट्रेन रिटार्डेशन में है, तो सिक्का तो अपनी इनिशियल पोजीशन में गिरेगा, इसलिए आपके आगे गिर जाएगा। तो उस समय ट्रेन का मोशन कैसा होगा, रिटार्डेशन मोशन होगा। तीसरा केस हो सकता है कि यदि सिक्का एज इट इज आपके हाथ में क्या आ गया, वापस आ गया, तो कौन सा केस होगा, यूनिफॉर्म वेलोसिटी का केस होगा। तो तीन प्रकार के क्वेश्चन आपसे ऐसे पूछे जा सकते हैं, पीछे गिरेगा तो एक्सेलरेशन, आगे गिरेगा तो रिटार्डेशन, और जस्ट आपके हाथ में आएगा तो यूनिफॉर्म मोशन कहलाएगा, यानी कि यूनिफॉर्म वेलोसिटी होगी। Next, which one of the following statement is correct. आपको चार ऑप्शन देंगे, आपको चार में से एक को सही पकड़ना है। यहाँ पे एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट की बात की गई, तो आपको थोड़ा सा हम एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट की जानकारी दे देते हैं। क्या होता है एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट? जैसे सपोज करो आपने कोई ट्यूब है जिसका डायमीटर बहुत बहुत कम है, अगर आप इसको ऐसे कंटेंट जिसमें आपका क्या कुछ लिक्विड है, तो आप देखेंगे इसमें क्या लिक्विड ऊपर की तरफ क्या हो जाता है, चढ़ जाता है, और ऊपर की तरफ एक मेनिस्कस बनता है। देखो ये मैंने इसको बोलते हैं मेनिस्कस, मैं अलग कलर से इसको रिप्रेजेंट कर देता हूं। देखो ये आपका क्या है, मेनिस्कस है, ऐसा मेनिस्कस बनता है। जरूरी नहीं यही मेनिस्कस बने, जैसे अगर मरकरी भरा होगा तो मरकरी के केस में जो मेनिस्कस बनता है वो टॉप में कुछ ऐसा बनता है इस तरह से। तो देखो अगर आप ऊपर से देखेंगे तो ये मेनिस्कस आपको दिखेगा कनकेव मेनिस्कस, और ये वाला जब टॉप से देखोगे तो ये दिखेगा आपको कॉन्वेक्स मेनिस्कस, नवचंद्रक बोला गया न मेनिस्कस को, ठीक है।
तो एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट क्या होता है सर? देखो इस मेनिस्कस पे आप क्या करोगे, इसके कर पे आप एक टेंजेंट ड्रॉ करोगे ऐसे, और एक लाइन ड्रॉ करोगे जो ट्यूब के साथ लिक्विड के साथ क्या है, वेटेड है ये। तो ये वाला जो एंगल है इसको बोलते हैं एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट। जैसे यहाँ पे इसके साथ ऐसी लाइन ड्रॉ करोगे और एक नीचे की तरफ आएगी तो ये क्या होगा, एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट। तो जो ये वाला एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट क्या है, ये है आपका लेस देन 90, यानी कि ये क्या है, एक्यूट एंगल है। कैसा एंगल है ये, एक्यूट एंगल है। ये कब बनता है, जब आपका क्या होगा, वाटर एंड ग्लास के केस में एक्यूट एंगल बनता है, एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट। और अगर आपका क्या होगा, मरकरी एंड ग्लास होगा, तब आपका क्या बनता है, ऑब्ट्यूज एंगल बनता है। आपको ज्योमेट्री से भी दिख रहा होगा, ठीक है। दूसरी बात, इस केस में आपने देखा कि साइड में पानी ऊपर की तरफ क्या कर रहा है, चढ़ रहा है। तो जब आपने देखा पानी अलग चीज है, ग्लास अलग चीज है, फिर भी एक दूसरे के साथ क्या कर रहे हैं, चिपक रहे हैं, अट्रैक्शन शो कर रहे हैं। इसका मतलब यहाँ पे कौन सी फोर्स बड़ी है, adhesive force is greater than cohesive force. वहीं अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो बीच से आपका देखो डेंसिटी ज्यादा है, तो जो मरकरी के जो मॉलिक्यूल एटम है आपस में चिपक के रहना चाहते हैं, तो यहाँ पे, यहाँ पे कौन सी फोर्स है, कोहेसिव फोर्स ज्यादा है as compare to adhesive force. ये कुछ जानकारी थी। अब हम पकड़ते हैं ऑप्शन को। पहला option, the angle of contact of water with glass is acute while that of mercury with glass is obtuse. बिल्कुल पहला ऑप्शन ही सही है, क्लिक करके आप निकल जाएँगे, ठीक है। The black board seems black because, अब सुने ब्लैक बोर्ड मतलब काला बोर्ड, बोला ब्लैक क्यों दिखता है, तो सुने ध्यान से, कोई चीज आपको किस कलर की दिखती है डिपेंड करता है उस ऑब्जेक्ट ने कौन से कलर को रिफ्लेक्ट किया है। वो जिस कलर को रिफ्लेक्ट करेगा वही आपको उसका कलर दिखाई देगा। तो ब्लैक बोर्ड का मतलब आप सुने, अब ये नहीं कि उसने ब्लैक कलर रिफ्लेक्ट किया है, फिर से सुने, यदि सर कोई चीज व्हाइट दिख रही है, इसका मतलब उसने सारे के सारे सात कलर क्या किया है, रिफ्लेक्ट किए हैं। ऑल कलर अगर कोई ऑब्जेक्ट रिफ्लेक्ट करेगा तो उसका कलर दिखेगा व्हाइट, और सारे के सारे कलर को क्या करा, अगर उसने एब्जॉर्ब करा, कुछ भी चीज को रिफ्लेक्ट नहीं किया तो उसका कलर दिखेगा ब्लैक। क्लियर है? ये नहीं कि सर उसने ब्लैक कलर रिफ्लेक्ट किया, उसने सारे कलर को क्या किया, एब्जॉर्ब किया है, किसी भी कलर को रिफ्लेक्ट नहीं किया, इसलिए आपका ब्लैक बोर्ड क्या हो रहा है, ब्लैक अपीयर हो रहा है, आपको दिख रहा है। तो ऑप्शन कौन सा होगा, रिफ्लेक्ट्स एवरी कलर, ये गलत हो जाएगा, इस केस में तो व्हाइट दिखेगा, does not reflect any colour, ठीक है। Next, a body has mass of 6 KG on the earth when measured on the moon, the mass would be. अब बोला गया किसी ऑब्जेक्ट का, सपोज करो ये कोई ऑब्जेक्ट है, इसका अर्थ पे जो मास है वो है 6 केजी, ठीक, ये अर्थ पे इसका मास है। बोला गया मून पे जाके इसका मास कितना हो जाएगा, तो हम जानते हैं अमाउंट ऑफ मैटर चेंज नहीं होगा मून पे, तो मून पे भी मास कितना होगा, 6 केजी। बच्चा गलती क्या करता, ये एक डिफरेंस है कि जो अगर माना ग्रेविटेशन एक्सेलरेशन अर्थ पे क्या है, जीई है, तो मून पे जीई बाई सिक्स होता है। अगर वेट पूछेगा तो वेट तो कम हो जाता है, मास चेंज नहीं होगा, मास क्या रहेगा, सेम रहेगा, इसलिए ध्यान रखेंगे 6 केजी आपका क्या होगा, आंसर होगा। क्लियर? अगर वेट पूछेगा तो वेट के केस में क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा। वेट कितना हो जाएगा, आप देखेंगे, आप यहाँ वेट निकालेंगे तो सिक्स इंटू टेन इसका क्या होगा, अर्थ पे वेट हो जाएगा। वहां पे कितना हो जाएगा, देख ध्यान रखेंगे टेन बाई सिक्स हो जाएगा, तो उसको वहां पे वन बाई सिक्स टाइम्स आपका वेट हो जाएगा, ठीक।
If the door of running refrigerator in a closed room is kept open, what will be the net effect on the room? अब बोला गया किसी रेफ्रिजरेटर का, किसी फ्रिज का, गर्मियों का समय है, फ्रिज तो सभी को चाहिए। अब कई बच्चे दिमाग लगाते हैं कि कूलर की जगह हम फ्रिज का दरवाज़ा खोल दें तो कूलर की ज़रूरत नहीं है, ठंडा हो जाएगा रूम। ऐसा नहीं है। होता क्या है देखो, ये जो रेफ्रिजरेटर है वो आपको वॉल्यूम के हिसाब से मिलते हैं ना, हर रेफ्रिजरेटर का वॉल्यूम फिक्स्ड है। जैसे दरवाज़ा बंद करोगे तो उसकी, उस रेफ्रिजरेटर का काम है उतने वॉल्यूम को क्या करेगा, कूल करेगा। अब जैसे आपने रेफ्रिजरेटर का दरवाजा क्या किया बेटा, ओपन किया, अब रेफ्रिजरेटर को पूरे कमरे का वॉल्यूम क्या करना, ठंडा करना। वो अब वॉल्यूम क्या होगा, बढ़ गया। अब वॉल्यूम अगर बढ़ेगा तो उसको ज्यादा हीट क्या करनी पड़ेगी, निकालनी पड़ेगी कंप्रेसर से, और ज्यादा इलेक्ट्रिसिटी भी आपको खर्च करनी पड़ेगी, यानी कि वो ज्यादा इलेक्ट्रिसिटी लेगा, जिसकी वजह से जो सराउंडिंग में जो हीट रिजेक्ट करेगा उसकी अमाउंट क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। अब सराउंडिंग में यदि हीट रिजेक्ट करेगा तो आसपास का टेम्परेचर क्या होगा, बढ़ जाएगा, कूल नहीं होगा। इसलिए ध्यान रखेंगे, यदि आप रेफ्रिजरेटर का डोर ओपन करते हैं तो आफ्टर सम टाइम आपका रूम क्या हो जाएगा, गर्म हो जाएगा, ठंडा नहीं होगा। Clear. Next, the focal length of convex lens. अब सुने ध्यान से, यहाँ पे कलर की बात की गई है। अब आपको जरा सुने ध्यान से, कलर कितने होते हैं सर, सात कलर होते हैं, विबग्योर होता है, V G Y O R, है ना। अब जब आप वायलेट से रेड की तरफ जाते हैं तो आप जानते हैं क्या होती है, वेवलेंथ बढ़ती है, और रेड से जब वायलेट की तरफ आते हैं तो आपका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बढ़ता है। ये बात आप पहले से जानते हैं, नहीं जानते हैं तो सीख लिए होंगे। अब जरा सुने ध्यान से, इस वायलेट की जो वेवलेंथ होती है वो सबसे शॉर्ट होती है, यानी कि सबसे छोटी होती है। सबसे लीस्ट वेवलेंथ किसकी होती है, इसकी। तो जिसकी सबसे ज्यादा लीस्ट वेवलेंथ होती है, अगर वो कॉन्वेक्स लेंस से पास होगा तो सबसे ज्यादा क्या करेगा, कन्वर्ज करेगा, और यदि वो कॉन्केव लेंस से पास होगा तो सबसे ज्यादा क्या करेगा, डाइवर्ज करेगा। अब सुनिए ध्यान से एक और चीज, अगर आपको थोड़ा सा रिलेट कराए, P बराबर क्या होता है, वन अपॉन एफ, P बराबर क्या होता है, वन अपॉन एफ, यानी कि कोई कितना ज्यादा कन्वर्ज होता है, कोई लेंस कितना ज्यादा डाइवर्ज कर सकता है, ये बताता है उसकी पावर। जितना ज्यादा कन्वर्ज करेगा उतनी ज्यादा उसकी क्या होगी, पावर होगी। अब फोकल लेंथ की बात है, यानी कि ज्यादा कन्वर्ज कौन हो रहा सर, या ज्यादा डाइवर्ज कौन हो रहा, वायलेट हो रहा है, ब्लू हो रहा है, यही तो हो रहे हैं जो पीछे वाले जिनकी वेवलेंथ क्या बहुत कम है, यानी कि ये ज्यादा कन्वर्ज हो रहे हैं, ज्यादा डाइवर्ज हो रहे हैं, इनकी पावर ज्यादा है। यदि पावर ज्यादा तो फोकल लेंथ क्या होगी, कम होगी। क्लियर है? तो आप ध्यान रखेंगे। आप देख लीजिए रेड कलर की अगर आप समझेंगे तो रेड कलर की फोकल लेंथ क्या होगी, सबसे ज्यादा, इसलिए वो क्या होगा, सबसे कम डाइवर्ज या कन्वर्ज होता है, क्योंकि उसकी पावर क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, इसलिए shorter for blue light than for red. Clear? Next, you are asked, asked to jog, jog in a circular track of radius 35 meter. बोला गया एक ट्रैक है सर्कुलर ट्रैक जिसका रेडियस कितना है, 35 मीटर है। आपसे बोला गया आप इसका एक कंप्लीट राउंड मारो और क्या बताना है, डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस बताना। अगर आप यहाँ से स्टार्ट करते हैं तो एक राउंड में आप यहीं पूछेंगे तो डिस्प्लेसमेंट क्या हो जाएगा, जीरो। अब जीरो पहले कहाँ लिखा, जीरो पहले एक ए ऑप्शन में लिखा और एक किसमें लिखा, सी ऑप्शन में, तो यानी कि दो और डी तो नहीं हो सकता, ठीक। दूसरा आपको क्या निकालना है, डिस्टेंस। तो एक राउंड का डिस्टेंस क्या होगा, टू पाई आर होगा। तो टू पाई की वैल्यू आप रखेंगे twenty two by seven, R का वैल्यू कितना होगा थर्टी फाइव, तो सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, फाइव टू जा टेन, टेन इंटू ट्वेंटी टू कितना होगा टू टू जीरो। तो आंसर कौन सा हो जाएगा आपका, ए ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। Clear. Next, tungsten is use for construction of filament in electric bulb. अब देखिए जो आपके बल्ब होते हैं उनका जो फिलामेंट होता है वो बना होता है टंगस्टन का। टंगस्टन क्यों इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि आपका जो बल्ब है वो जलता रहेगा सर, है ना, जलता रहेगा बढ़िया से। ये सही से फिगर नहीं बनना, फिर भी आप कोशिश करेंगे समझने की। इस तरह से इसमें क्या होगा, टंगस्टन का फिलामेंट लगा होगा। अब जो बल्ब का फिलामेंट होता है वो टंगस्टन का बना होता है। क्यों सर, बार बार गर्म होगा, जल्दी से गर्म हो जाएगा तो अगर इसका मेल्टिंग पॉइंट कम होगा तो ये पिघल जाएगा, आपका बल्ब क्या हो जाएगा, खराब हो जाएगा। इसलिए टंगस्टन को इस्तेमाल किया जाता है क्योंकि उसका बहुत ज्यादा हाई मेल्टिंग पॉइंट होता है, लगभग थर्टी टू हंड्रेड डिग्री सेल्सियस, इतना ज्यादा उसका क्या होता है, मेल्टिंग पॉइंट होता है। इसी प्रॉपर्टी की वजह से उसको इस्तेमाल किया जाता है। Next, if the phenomena of dispersion of light, the light wave of shortest, अभी हमने पहले बात की जो शॉर्टेस्ट वेवलेंथ होगी वो सबसे ज्यादा क्या होगी, रिफ्रैक्ट होगी। और जब कोई लाइट किसी प्रिज्म से पास करेगी या डिस्पर्जन होगा तो वो क्या होगा, डेंसर मीडियम में जाएगी, जिसकी वजह से क्या होगा, स्पीड क्या होगी, स्लो डाउन हो जाएगी। तो स्लो डाउन का मतलब हुआ एक तो बी ऑप्शन हो सकता है, क्या हो सकता है, डी ऑप्शन हो सकता है। यहाँ पे लिखा refracted the least, refracted least कौन सा होगा, रेड कलर होता है जिसकी वेवलेंथ ज्यादा होती है। लेकिन हमें तो बताना है जो क्या शॉर्टेस्ट वेवलेंथ वाली लाइट कौन सी होगी, आपकी वायलेट होगी, तो रिफ्रैक्ट मोस्ट करेगी और स्लो डाउन हो जाएगी, इसलिए आपका बी ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। Clear. In respect of the difference of gravitation force, अब सुनिए ध्यान से, तीन प्रकार के फोर्स की बात की गई, ग्रेविटेशन फोर्स जीएफ शॉर्ट में बोलते हैं, इलेक्ट्रिक करंट और इलेक्ट्रिक फोर्स और मैग्नेटिक फोर्स, इन तीनों के बारे में कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं। तो हम जानते हैं जो ग्रेविटेशन फोर्स है, जो जीएफ फोर्स है, वो कैसी फोर्स है सर, वीक फोर्स है। जीएफ फोर्स कैसी फोर्स होती है, वीक फोर्स होती है। दूसरा ये शॉर्ट लॉन्ग इन्फिनिटी इसकी क्या रहती है, रेंज रहती है, इनफाइनाइट इसकी क्या रहेगी, रेंज रहेगी, ये बात आप जानते हैं। दूसरा जो इलेक्ट्रोस्टैटिक्स फोर्स है वो ग्रेविटेशन फोर्स से मच मच क्या होता है, स्ट्रॉन्गर होता है। तो पहली बात gravitation force is stronger than other, ये गलत हो जाएगा। दूसरा ग्रेविटेशन फोर्स इज अट्रैक्टिव, बिल्कुल ग्रेविटेशन फोर्स कैसा था, अट्रैक्टिव होता है, whereas the electric and magnetic force are attractive as well as repulsive, बिल्कुल सही बात है। इलेक्ट्रोस्टैटिक्स फोर्स और मैग्नेटिक फोर्स क्या होते हैं, रिपल्सिव भी हो सकते हैं। क्यों होंगे सर रिपल्सिव, बताते हैं आपको। यदि प्लस चार्ज एक दूसरे प्लस चार्ज को एक दूसरे के साथ रख दिया जाएगा तो ये दोनों क्या करेंगे, रिपल करेंगे। और यदि माइनस चार्ज प्लस के साथ रख दिए जाएंगे तो क्या करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं। उसी प्रकार से यदि एक नॉर्थ पोल को नॉर्थ पोल के बगल में लाया जाएगा बार मैग्नेट को, तो ये क्या करते हैं, रिपेल करते हैं। और यदि बार मैग्नेट का साउथ पोल है, दूसरे बार मैग्नेट का क्या है, नॉर्थ पोल है, तो क्या करेंगे, अट्रैक्ट करेंगे। इसलिए ध्यान रखेंगे इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स और मैग्नेटिक फोर्स दोनों क्या हो सकते हैं, अट्रैक्टिव हो सकते हैं, रिपल्सिव, बट जो ग्रेविटेशन फोर्स है ऑलवेज क्या होगा, अट्रैक्टिव फोर्स होगा। क्लियर।
Next, a body is falling freely under the action of gravity alone in vacuum, which one of the following remains constant during the fall? बोला गया कोई बॉडी है जो वैक्यूम में क्या कर रही है, फ्री फॉल कर रही है। फ्री फॉल का मतलब इस पे क्या लगेगा, ग्रेविटेशन एक्सेलरेशन लगेगा बस। अब जैसे जैसे ऊपर से नीचे की तरफ आएगा तो इसका काइनेटिक क्या होगा, बढ़ेगा, इसका काइनेटिक बढ़ेगा, बगल में सर साइड में क्या होगा, पोटेंशियल इसका क्या होगा, डिक्रीज होगा। तो ये दोनों तो कांस्टेंट नहीं हो सकते, लेकिन ध्यान रखेंगे काइनेटिक प्लस पोटेंशियल एनर्जी होती है मैकेनिकल एनर्जी, किसके बराबर होती है, मैकेनिक। तो जितना काइनेटिक बढ़ेगा उतना ही पोटेंशियल क्या होगा, घटेगा, लेकिन दोनों का सम आपको हर समय क्या मिलेगा, कांस्टेंट मिलेगा, यानी कि ये कंजर्व रहेगा। तो ध्यान रखेंगे जो टोटल मैकेनिकल एनर्जी है वो ड्यूरिंग फॉलिंग क्या हो रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। क्लियर, ये सब चेंज होते रहेंगे। Next, a myopic person has power of 1.25 dioptre. एक मायोपिक पर्सन है, मायोपिक का मतलब है, जरा सुने ध्यान से, इसे बोलते हैं निकट दृष्टि दोष। क्या बोलते हैं, निकट दृष्टि दोष, मतलब सर जिसको दूर की चीजें देखने में क्या हो रही है, परेशानी हो रही है, नजदीक की चीजें उसको चकाचक दिख रही हैं। अब जरा सुने ध्यान से, इसका मतलब है दो प्रकार से क्वेश्चन पूछ सकता है। मायोपिक पर्सन का मतलब आपका जो लाइट रे हो बिफोर द रेटिना क्या हो रही है, कन्वर्ज हो रही है। जैसे सपोज करिए आपका आई है, लाइट रे सपोज यहाँ पे कन्वर्ज होनी चाहिए थी, है ना, तब जाके आपको बढ़िया से इमेज दिखती, लेकिन हो क्या रहा आपके मायोपिक की वजह से कुछ ऐसा हो रहा है, इस तरीके से हो रहा है, पहले ही आपकी क्या हो जा रही है, लाइट रे मर्ज कर जा रही है। इसका मतलब ये जो जल्दी से जल्दी क्या हो रही है, कन्वर्ज हो रही है, इसका मतलब आपका जो लेंस है उसका पावर क्या हो गया, बढ़ गया होगा। तो आपको इसकी रेमेडी के लिए इस्तेमाल करना पड़ेगा कॉन्केव लेंस। नहीं आया सर समझ में? चूंकि सर हमारा जो आई लेंस है नेचुरली किस शेप का होता है, कॉन्वेक्स के शेप का होता है, इसलिए आपको पावर अब घटानी है तो हमको जस्ट उसका अपोजिट क्या करना पड़ेगा, इस्तेमाल करना पड़ेगा। इसलिए मायोपिक को हर समय क्या इस्तेमाल करना पड़ेगा, कॉन्केव लेंस इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो एक बात तो क्लियर है कि उसको कौन सा लेंस इस्तेमाल करना पड़ेगा, कॉन्केव लेंस इस्तेमाल करना पड़ेगा। अब यहाँ पे कॉन्वेक्स ये हट गया, ये हट गया, इन दोनों में से कोई एक हो सकता है। अब हमें चूज करना है कि सी ऑप्शन होगा या डी ऑप्शन, क्योंकि ये दोनों तो कट चुके हैं। तो देखिए हम जानते हैं P इक्वल टू क्या होता है, वन बाय एफ, है ना। F निकालना तो क्या हो जाएगा, वन बाई पी हो जाएगा, यानी कि one upon one point two five. Point हटा के हम यहाँ हंड्रेड ले सकते हैं, हंड्रेड कहाँ जाएगा ऊपर, तो आ जाएगा हंड्रेड अपॉन वन ट्वेंटी फाइव। ठीक है, इसको हम लिख सकते हैं फोर अपॉन फाइव। अब हमें आंसर चेक करना है किसमें, सेंटीमीटर में आंसर, तो सेंटीमीटर के लिए हम मल्टीप्लाई कर देंगे हंड्रेड से, तो आप देखेंगे आपको आंसर मिल जाएगा एट्टी सेंटीमीटर। तो ध्यान रखेंगे एट्टी सेंटीमीटर कहाँ पे, ऑप्शन नंबर डी में, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। क्लियर। तो rate of change of momentum क्या होता है, देखो rate of change of momentum, ध्यान न्यूटन सेकंड लॉ के हिसाब से जो rate of change of momentum होता है वही क्या होता है, फोर्स के इक्वल होता है। यानी कि हम rate of change of momentum को एम ए लिख सकते हैं, इसी को डिराइव करके फॉर्मूला आता है। दूसरा आपसे कभी कभी पूछ लेगा कि जो रेट ऑफ चेंज हो उसकी यूनिट क्या होगी, उसकी यूनिट होगी न्यूटन। दूसरा आपसे पूछा जा सकता है चेंज इन मोमेंटम, तो ध्यान रखेंगे चेंज इन मोमेंटम होता है इंपल्स के बराबर। किसके बराबर? इंपल्स के बराबर। ध्यान रखेंगे चेंज इन मोमेंटम इंपल्स के बराबर होगा, यानी कि जो डायमेंशन इसका होगा मोमेंटम का, चेंज इन मोमेंटम का, वही किसका होगा, इंपल्स का होगा। तो यहाँ पे आंसर कौन सा सही होगा, यहाँ पे आंसर सही हो जाएगा फोर्स। ठीक है, next the SI unit of mechanical power. अब पावर आप जानते हैं शक्ति है ना, पावर का मतलब हुआ शक्ति, तो पावर बराबर क्या होता है, वर्क डन अपॉन में टाइम। पावर बराबर क्या होता है, वर्क डन अपॉन में टाइम होता है। तो वर्क डन की क्या होगी, जूल, और टाइम की क्या होगी, सेकंड, है ना। तो जूल पर सेकंड भी क्या होती है, पावर की यूनिट होती है, और इसी जूल पर सेकंड को बोला गया वॉट। क्या बोला गया, वॉट। एक और खास बात, एक एचपी में, एक एचपी में 746 वॉट होते हैं, एक एचपी में 746 वॉट होते हैं। कभी-कभी आपसे बोल दिया जाएगा जरा बताओ वॉट सेकंड किसकी यूनिट है, वॉट सेकंड किसकी यूनिट है, तो ये हो जाएगी आपकी एनर्जी की यूनिट होती है वॉट सेकंड। दूसरा आपसे पूछा जा सकता है इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ये भी किसकी यूनिट है, एनर्जी की यूनिट है। जूल किसकी यूनिट है, एनर्जी की यूनिट है। तो इस प्रकार के क्वेश्चन भी आपसे पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट, तो यहाँ पे आंसर कौन सा होगा, वॉट हो जाएगा। ठीक, next question, a wire are made up of having same length. देखो वायर है आपकी जो, जिनकी लेंथ क्या है same, L one and cross section area क्या है, wire is it made up of copper. जो वायर ए है वो बनी है कॉपर की, और जो वायर टू है वो बनी है एल्यूमिनियम की। दोनों की लेंथ बराबर, दोनों का एरिया बराबर। आपसे, आपसे बोला गया है कि given that electrical conductivity of copper is more than that of aluminium, यानी कि जो कंडक्टिविटी है वो कॉपर की क्या है, ज्यादा है एज कंपेयर टू एल्यूमिनियम। हम जानते हैं सर, आपसे पूछा गया है कि बताइए रेजिस्टेंस के बारे में बात की कि किस वायर का रेजिस्टेंस ज्यादा होगा किसका कम होगा, तो आपको इस चीज के लिए रेजिस्टेंस का फॉर्मूला पता होना चाहिए। क्या होता है, रो एल बाई ए। अब दोनों की लेंथ यदि सेम है, दोनों का area of cross section same है, तो जो रेजिस्टेंस है वो डिपेंड करेगा किस पे, स्पेसिफिक रेजिस्टेंस पे। इसको बोलते हैं रेसिस्टिविटी बोलेंगे या बोलेंगे स्पेसिफिक रेजिस्टेंस। अब सुनिए ध्यान से, स्पेसिफिक रेजिस्टेंस रेसिप्रोकल होता है कंडक्टिविटी के, यानी कि जो रो है वो बराबर क्या होगा, वन अपॉन सिग्मा। अब जिसकी कंडक्टिविटी ज्यादा उसका स्पेसिफिक रेजिस्टेंस क्या होगा, कम, और जिसकी कंडक्टिविटी कम उसका स्पेसिफिक रेजिस्टेंस क्या होगा, ज्यादा। अब कॉपर का कंडक्टिविटी ज्यादा तो उसका स्पेसिफिक रेजिस्टेंस क्या होगा, कम, यानी कि जो रेजिस्टेंस ऑफ कॉपर वायर है वो कम होगा as compare to resistance of aluminium wire. अब ऑप्शन चेक कर लीजिए, the resistance of wire one will be higher than that of wire two. अब हम देखते हैं वायर वन क्या है, कॉपर, तो ये गलत हो जाएगा।
The resistance of wire two will be higher than the wire A. बिल्कुल सही बात है, क्योंकि उसका जो स्पेसिफिक रेजिस्टेंस वो क्या है, ज़्यादा, किसका, एल्यूमिनियम वायर का, इसलिए ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा आपका, करेक्ट हो जाएगा। Next, why is argon gas use along with the tungsten. अभी हमने जस्ट दो तीन क्वेश्चन पहले बात की थी कि जो बल्ब का फिलामेंट है उसमें कौन बना होता है, टंगस्टन, उसके साथ साथ आर्गन भी मिलाई जाती है। तो आर्गन आप जानते हैं सर, आर्गन क्या है, एक इनर्ट गैस है। आर्गन क्या है, एक अक्रिय गैस है। अक्रिय गैस का मतलब हुआ ये किसी से रिएक्शन नहीं करेगी, तो आर्गन इसलिए मिलाई जाती है ताकि आपका जो फिलामेंट है वो खराब ना हो, ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करके टंगस्टन खराब ना हो, फटे ना, इसलिए कुल मिला के आर्गन मिलाई इसलिए जाती है कि आपका जो लाइफ टाइम है बल्ब का वो बढ़ाया जा सके, ज़्यादा देर तक चल सके। नहीं तो अगर आर्गन नहीं मिला होगा तो वो रिएक्ट कर जाएगा और आपका बल्ब क्या हो जाएगा, खराब हो सकता है। इसलिए जो आर्गन मिलाई जाती है इसलिए मिलाई जाती है to increase the life of the bulb. तो ये थे बच्चे मॉक टेस्ट के 25 क्वेश्चन जो हमने बहुत आसान तरीके से सॉल्व किए। मिलते हैं आपसे अगले मॉक टेस्ट में। जय हिंद।